नमस्कार, आप देख रहे हैं MobileNews24। मैं हूं नीरज कुमार। वक्त हो गया है सुबह के ताजा तरीन खबरों का। सबसे पहले आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। देश आज 74वां गणतंत्र दिवस मना रहा है। यह दिन भारत के इतिहास के लिए काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज के दिन ही 26 January 1950 ईस्वी को भारत का संविधान लागू हुआ था। गणतंत्र दिवस के अवसर पर दिल्ली के इंडिया गेट पर मुख्य अतिथि मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी और भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू तिरंगा फहरा रही हैं। जहां सेना द्वारा स्वदेश में निर्मित हथियारों का प्रदर्शन किया जा रहा है, वहीं विभिन्न राज्यों के रंग बिरंगे झांकियां भी निकाली जा रही है। दिल्ली वासियों को दिल्ली सरकार देने जा रही है गणतंत्र दिवस का नया तोहफा। अब निःशुल्क होगी आंखों की जांच और जरूरत पड़ने पर मुफ्त मिलेगा चश्मा और ऑपरेशन भी कराई जाएगी, केजरीवाल सरकार ने किया ऐलान। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन की उपस्थिति में बजट से पूर्व परंपरागत हलवा सेरेमनी का आयोजन आज किया जाएगा। बता दें कि हर साल परंपरा के तौर पर हलवा एक बड़े बर्तन में तैयार किया जाता है, जिसे बजट पर काम कर रहे सभी कर्मचारियों में बांटा जाता है और इस दिन के बाद जिस दिन तक बजट नहीं पूर्ण हो जाता तब तक सभी कर्मचारी अर्थात 31 फरवरी तक सभी कर्मचारी कार्यालय से बाहर नहीं निकलेंगे। आज से ब्रज में शुरू होगी 40 दिन की होली। बांके बिहारी मंदिर में उड़ेगा अबीर और गुलाल। सुप्रीम कोर्ट आज गणतंत्र दिवस के अवसर पर 1000 से ज्यादा फाइलों का 10 भाषाओं में जारी करेगा अनुवाद। देश में एक बार फिर से किसान आंदोलन का आगाज होने जा रहा है, जहां किसान आज गणतंत्र दिवस पर तिरंगा ट्रैक्टर रैली निकालकर इसकी शुरुआत करेंगे। बिहार से पूर्व सांसद आनंद मोहन आज आ सकते हैं जेल से बाहर। आज सहरसा जेल से मुक्त होने की है उम्मीद। आज है बसंत पंचमी का त्योहार, जहां आज के दिन ही विद्या की देवी मां सरस्वती की पूजा होती है। इस दिन सफेद या पीले रंग के कपड़े पहनकर मां सरस्वती की पूजा की जाती है और विद्या का आशीर्वाद मांगा जाता है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड और उत्तर प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के सदस्यों वाली एक संयुक्त समिति को उत्तर प्रदेश में चल रहे कुछ बिजली संयंत्रों पर एक विस्तृत रिपोर्ट प्रस्तुत करने का निर्देश दिया है। बिहार की राजनीति में आरोप प्रत्यारोप के बीच एक बार फिर से उथल पुथल की अटकलें तेज हो गई है, जहां भाजपा और जदयू में फिर से निकटता बढ़ने की बात कही जा रही है। वहीं भाजपा राज्यसभा सांसद विवेक ठाकुर ने बुधवार को कहा कि अब नीतीश कुमार के लिए एनडीए के दरवाजे बंद हो गए हैं। उसके बाद उपेंद्र कुशवाहा ने नीतीश कुमार को जवाब देते हुए कहा, बड़ा अच्छा कहा भाई साहब, ऐसे कैसे चले जाएं अपना हिस्सा छोड़े बगैर। स्पष्ट है कि उपेंद्र कुशवाहा अगर जदयू छोड़ते हैं तो कईयों को साथ लेकर जाएंगे। दिल्ली सरकार द्वारा छत्रसाल स्टेडियम में आयोजित गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्यमंत्री केजरीवाल के भाषण पर भाजपा ने आपत्ति जताई। भाजपा प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने कहा कि मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने गणतंत्र दिवस समारोह का दुरुपयोग कर केंद्र सरकार के खिलाफ टिप्पणी करने और उपराज्यपाल से टकराव बढ़ाने के लिए किया। इसे किसी भी तरह से जायज नहीं ठहराया जा सकता। एनआईए ने मोहाली आरपीजी मामले के मुख्य शूटर को किया गिरफ्तार, अन्य आतंकी वारदातों में भी है शामिल। आम आदमी पार्टी ने हरियाणा इकाई को किया भंग, जल्द ही होगी नई टीम की घोषणा, ट्वीट कर दी गई जानकारी। उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी ने सचिवालय में G20 summit की तैयारियों की बैठक ली। इस दौरान सीएम ने अधिकारियों से कहा, आगामी 25 से 28 मई एवं 26 से 28 जून 2023 को उत्तराखंड में प्रस्तावित G20 की बैठकों के लिए सभी आवश्यक व्यवस्थाओं में तेजी लाई जाए। झारखंड पुलिस ने किया अंतर्राज्यीय गिरोह का पर्दाफाश, जहां पलामू के व्यवसायी से मांगी थी 2 करोड़ की रंगदारी। मध्य प्रदेश में बिजली कर्मचारियों की हड़ताल दो धड़ों में बट गई है। जहां बिजली कर्मचारियों के 4 संगठन की हड़ताल लगातार जारी है, वहीं यूनाइटेड फोरम ने हड़ताल से अपना समर्थन वापस ले लिया है। हिमाचल प्रदेश के सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने 53वें राज्य स्तरीय पूर्ण राज्यत्व दिवस समारोह की अध्यक्षता की। इस दौरान मुख्यमंत्री ने कहा, हिमाचल प्रदेश में विकास और परिवर्तन के नए युग का सूत्रपात हुआ है। जम्मू कश्मीर में भारी बारिश के कारण bharat jodo yatra हुआ रद्द, अब 27 जनवरी को शुरू होगी यात्रा, Republic day पर रहेगा अवकाश। विश्व भारती ने नोबेल पुरस्कार विजेता अमर्त्य सेन को एक पत्र भेजा, जिसमें उन्होंने परिसर में 13 डिसमिल भूमि पर अवैध कब्जे का आरोप लगाया और उन्हें जल्द से जल्द भूमि सौंपने को कहा है। चुनाव आयोग ने महाराष्ट्र के पुणे जिले में आने वाले 2 सीटों चिंचवाड़ और कस्बा पेठ में होने वाले उपचुनाव की तारीख बदल दी है। अब यहां 26 फरवरी को मतदान होगा। गुजरात से कांग्रेसी विधायक अमित चावड़ा ने गुजरात विधानसभा में विपक्ष की जिम्मेदारी संभाल ली है। वहीं पूर्व नेता विपक्ष सुखराम राठवा ने पार्टी में सुधार की जरूरत बताई और अपने सभी विधायकों को पांडव और भाजपा के सभी विधायकों को कौरव बताया।
राजस्थान में कोचिंग संस्थानों पर लगाम लगाने के लिए कानून बनाएगी राजस्थान सरकार। विधानसभा में छात्रों के लिए उठा मामला। दिलीप मिश्रा की रिपोर्ट। एड्स HIV से ग्रसित मरीजों को बेहतर जिंदगी के लिए सुल्तानपुर जिला चिकित्सालय में एक जागरूकता शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि के तौर पर अपर निदेशक स्वास्थ्य डॉक्टर SC कौशल और विशिष्ट अतिथि डॉक्टर राम धीरेन्द्र मौजूद रहे। तो ये थी आज की कुछ ताजा तरीन खबरें। ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप और आपके जानने वाले रह सकें अपडेट।